हेलो दोस्तों, स्वागत है Magical Wheels की एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है सागर। तो दोस्तों, आज हम आपको ऐसी एक प्रीमियम गाड़ी से मिलवाने वाले हैं जो अपने आप में सेगमेंट लीडिंग है, जिसने जो मेरे हिसाब से जो सेडान की प्रीमियमनेस की स्टार्ट की थी वो वही है। तो आज हम उसी गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं, तो आपको मिलवाते हैं ऐसी ही गाड़ी से। सामने जो आप गाड़ी देख रहे हैं इसको किसी नाम की बोलते हैं ना मोहताज नहीं है, because ये है honda city, नई वाली honda city है ये। एंड यहाँ पे इसका खड़ा है I V tech petrol engine and ये है इसका top of the line variant. सामने से आप देख रहे हैं कितना ही ज़्यादा जो बेहतरीन लग रही है। लग्जरी की अगर बात की जाए तो शुरुआत जो है सेडान की मेरे अकॉर्डिंग honda city ने की थी। हर कोई चाहता था कि भैया उनके घर में भी एक सेडान हो, वो भी honda city हो। तो फाइनली हम जो है ये रिव्यू लेके आ चुके हैं। इसका वॉक अराउंड करेंगे, इसका इंटीरियर एक्सटीरियर सब कुछ आपको दिखाएंगे। एंड यहाँ पे इसका अभी पेट्रोल इंजन खड़ा है। दो इंजन ऑप्शंस में आपको मिल जाती है, एक आ जाता है आपका पेट्रोल एंड एक आ जाता है आपका डीजल। सो आपको बता दें कि जो honda city है ये इसकी सिक्स जनरेशन है। एंड honda city ने जो अपना इंडिया में जो अपना कारोबार है स्टार्ट किया था 1998 में एंड अभी तक ये चल रही है। एंड आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो लग्जरी है इसके अंदर कितनी बेहतरीन मिलती है। सेडान में जो लग्जरी सबसे पहले दी गई थी वो इसी गाड़ी के अंदर दी गई थी। तो आज इसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। फ्रंट फेशिया आप चेकआउट कर रहे हैं, कितना ही बेहतरीन लग रहा है। तो गाइज़ अगर इसके फ्रंट फेशिया की बात की जाए तो आप देख सकते हैं आपको बीच में जो है क्रोम वगैरह का जो काम है काफ़ी ज़्यादा दिख जाता है। ग्रिल आपको बड़ी मोटी सी आपको देखने को मिलती है। बीच में मिल जाता है honda का लोगो। एंड यहाँ पे अगर इसके हेडलैम्प के सेटअप की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पूरा का पूरा कंप्लीट हेडलैम्प का सेटअप देखने को मिल रहा है। ऑल एलईडी के अंदर आपको मिलता है। ऊपर आपको इसके टर्न इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। नीचे मिल जाता है fog lamp which is also in LED. तो ये कुछ इस तरीके का आगे का लुक आपको मिलता है। बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है ये। एक बार आपको मैं जला के भी दिखाता हूँ। तो एक बार ऑन करते हैं, आपको दिखाते हैं कैसा लगता है। सो ये कुछ इस तरीके का जो उसका हेडलैम्प का आपका सेटअप देख रहे हैं, देख सकते हैं आप, पूरा का पूरा एलईडी के अंदर आपको मिलता है। ऊपर आपको डीआरएस देखने को मिल रहे हैं विच लुक्स वेरी ग्रेट। यहाँ पे आपको पूरा का पूरा कंप्लीट नौ एलईडी का सेटअप मिल रहा है। One two three four five six seven eight nine, तो नाइन का पूरा का पूरा सेटअप मिल रहा है। ये जो चीज़ है वो आपको सिर्फ और सिर्फ इसके टॉप एंड वेरिएंट में मिलेगी, जो इसका जेड एक्स वेरिएंट आता है। दोस्तों अगर बात की जाए इसके एक्स शोरूम के प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है thirteen lakh ninety one thousand का। और ऑन रोड की बात की जाए तो ये हम हैं इस टाइम रुद्रपुर में, तो यहाँ पे तकरीबन ये पड़ जाती है सोलह लाख अट्ठारह हज़ार रुपये की। तो और बाकी इसमें वेरिएंट्स की बात की जाए तो ये आपका जेड एक्स वेरिएंट है। इसके अंदर आपको वी वेरिएंट मिल जाता है, वी एक्स मिल जाता है और ये है इसका top of the line Z X variant. And आपको बता दें कि ये आपको सारे के सारे डीजल में भी मिलती है। इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी मिल जाता है एंड मैनुअल का ऑप्शन तो मिलता है। ये अभी इस टाइम मैनुअल खड़ा हुआ है। तो ये कुछ इस तरीके का हमने आपको जो है दिखा दिया इसका फ्रंट फेशिया। दोस्तों अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल पे। तो साइड प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा जो बढ़िया होने वाली है, काफ़ी लंबी सी जो आपको सेडान मिल जाती है। कर्ड्स एंड क्रीजेस की बात की जाए तो देख सकते हैं कितने ही बढ़िया जो एविडेंट टाइप के आपको कर्ड एंड क्रीजेस जो देखने को मिल जाते हैं, विच लुक्स वेरी ग्रेट।
आ जाते हैं इसके टायर पे, तो भैया यहाँ पे आपको मिल जाता है डायमंड कट अलॉय व्हील्स का ऑप्शन मिल रहा है, जो कि डुअल टोन के अंदर आता है, ब्लैक एंड सिल्वर का कॉम्बिनेशन है, विच लुक्स वेरी ग्रेट। बहुत ही ज़्यादा जो प्रीमियम ये आपकी गाड़ी को बना देता है। एंड देख सकते हैं कितना ही प्यारा जो डिज़ाइन है आपको अलॉय व्हील का देखने को मिल जाता है। बाकी बात की जाए इसके टायर सेक्शन की, तो 185, 55 आर 16, 16 इंचेस के जो हैं अलॉय व्हील्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड बेस वेरिएंट में भी आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, बट जो उसका डिज़ाइन होता है वो डिफरेंट होता है। अब ओ आर वी एम्स पे आ जाते हैं, तो ओ आर वी एम से आपको ये एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं, which is a very good thing. नीचे आपको मिल जाता है लेन चेंजिंग कैमरा, तो यहाँ पे आप साइड वाला जो व्यू है वो अपने, जो अपने म्यूजिक सिस्टम के अंदर वो चीज़ आप व्यू कर सकते हैं। This is also a best part. अब यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है ये यहाँ पे जो डोर हैंडल है वो आपको मिल जाता है पूरा का पूरा सिल्वर के अंदर, क्रोम के अंदर मिलता है विद रिक्वेस्ट सेंसर। तो कॉस्ट कटिंग कहीं भी नहीं की गई है, दोनों साइड में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल रहा है। ए पिलर आपका बॉडी कलर्ड हो चुका है एंड जो बी पिलर है वो आपका ब्लैक्ड आउट किया गया है, तो विच लुक्स वेरी ग्रेट। बाकी ग्लास एरिया काफ़ी ज़्यादा बड़ा आपको जो ग्लास एरिया है वो मिल जाता है, तो कहीं भी आपको जो है उसकी कमी नहीं मिलने वाली। ये रहा साइड लुक। बाकी बात की जाए इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो 40 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिल जाती है। ये साइड का लुक आ रहा है इस गाड़ी का, तो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव होने वाली है। ऊपर मिल जाता है शार्क फिन एंटीना, जो इसको कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्पोर्टी वाला जो स्टांस है वो भी प्रोवाइड करता है। तो ये रहा कुछ इसका साइड। अब जो है इसके बैक साइड पे आ जाते हैं एंड आपको जो असली जो लुक है वो दिखाते हैं। तो दोस्तों ये आ चुका है इसका बैक लुक एंड सीरियसली बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा बोल सकते कहीं ना कहीं आपको BMW वाली जो झलक है वो इसमें आपको देखने को मिल जाती है। तो देख सकते हैं पीछे का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं कमाल का मिल जाता है। अब आ जाते हैं इसके टेल लैंप पे, तो भैया टेल लैंप आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एलईडी का फुल ऑन ट्रीटमेंट मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। रात को देखने में और भी ज़्यादा जो इसका लुक है बढ़िया आएगा। ये आप देख सकते हैं बड़ा ही प्यारा सा जो है एलईडी ट्रीटमेंट ऑफर हो रहा है। ऊपर आपको सिटी वगैरह की जो बैजिंग है वो मिल रही है, तो यहाँ पे सारा का सारा एलईडी ट्रीटमेंट है। यहाँ पे भी आपको एलईडी, ऊपर जो सिर्फ टर्न इंडिकेटर है वो आपको हैलोजन मिल रहा है, बाकी सब कुछ आपको वो मिल रहा है। यहाँ बीच में मिल जाता है आपको लोगो honda का, साइड में आईवी टेक की बैजिंग, बिकॉज ये है इसका पेट्रोल वेरिएंट। डीजल आता है उसमें आईडी टेक का ऑप्शन मिल जाता है, उसमें आईडी टेक की बैजिंग होती है। यहाँ पे आपको सो मिल रहा है, आपको डिफॉगर का ऑप्शन मिल जाता है एंड ग्लास एरिया पीछे का भी काफ़ी बढ़िया है। अंदर आपको जो है सन ब्लाइंड जो है वो चीज़ भी आपको देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल जो लुक आ रहा है वो काफ़ी बढ़िया आने वाला है। यहाँ साइड में आपको देख सकते हैं दो मिल रहे हैं रिफ्लेक्टर्स एंड यहाँ पे आपको एक, दो, तीन और चार, चार आपको मिल जाते हैं पार्किंग सेंसर। तो ओवरऑल जो पीछे का लुक है काफ़ी इंप्रेसिव है। आगे वाला लुक, पीछे वाला लुक दोनों ही कमाल के हो चुके हैं एंड बिल्कुल ही जो इसका जो प्रीमियम वाला लुक है ना वो आपको मिलने वाला है। रोड पे चलेगी तो आपको बहुत ही ज़्यादा बोल सकते हैं मज़ा आने वाला है। तो ये रहा इसका कुछ पीछे का लुक। अब जो है आपको ड्राइवर डोर की तरफ जाके भी दिखाते हैं।
तो दोस्तों ऐसे ही कुछ इस टाइप की जो की है आपको देखने को मिल जाती है। वही टिपिकल जो honda की की मिलती है वही मिलती है, जिसमें आपको honda का एक तरफ मिल रहा है लोगो, यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिलता है, लॉक अनलॉक एंड यहाँ पे बूट्स का खोलने का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। इस डोर ट्रिम की बात की जाए तो कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम मिल जाता है। बेज एंड ब्लैक के साथ आपको जो कॉम्बिनेशन है वो यूज़ किया गया है।
यहाँ पे आपको मिल रहा है आपको प्लास्टिक, यहाँ पे मिलता है आपको सॉफ्ट टच पैडिंग के साथ आपको देखने को मिलता है। यहाँ सारे के सारे जो कंट्रोल्स हैं वो देखने को मिलते हैं। ओ आर वी एम्स के कंट्रोल्स ये यहाँ पे हैं, ऑटो फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल का ऑप्शन आपको मिलता है। सारी की सारी जो अच्छी चीज़ है कि जो विंडोज़ के कंट्रोल हैं सारे के सारे one touch down and one touch up के साथ मिलते हैं। नॉर्मली क्या होता है कि सारे के सिर्फ जो आपका होता है ड्राइवर साइड वही आपको देखने को मिलता है, बट honda city की खास चीज़ ये है कि इस वेरिएंट के अंदर आपको सारे के सारे जो डोर हैं ये one touch down and one touch up के साथ आपको देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ बहुत अच्छी हो चुकी है। नीचे आपको एक लीटर का वाटर बोतल का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे मिल रही है स्पीकर की ग्रिल, चार स्पीकर्स मिलते हैं एंड दो ट्विटर, एक ट्विटर ये मिल रहा है आपको, एक ट्विटर वहाँ पे मिल रहा है। तो कुछ इस तरीके का कंप्लीट आपका जो सेटअप है वो आपको देखने को मिलता है। बात की जाए अगर हाइट एडजस्टमेंट की तो मैनुअल हाइट एडजस्टमेंट मिलती है। सीट्स आपको मिल रही हैं लेदर सीट्स, तो आप देख सकते हैं कितनी ही बढ़िया जो कुशनिंग वगैरह लग रही है इसकी। टेक्सचर भी अच्छा है, डिज़ाइन बहुत प्यारा है। तो इस चीज़ को आप देख सकते हैं अंदर से बेज एंड ब्लैक का जो ट्रीटमेंट है अच्छा लग रहा है, प्रीमियम लग रही है इससे गाड़ी। बाकी बात की जाए यहाँ पे आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं, काफ़ी बड़े साइज़ के जो हेडरेस्ट हैं वो मिल जाते हैं, एडजस्टेबल आपको मिल रहे हैं। तो अंदर बैठ के अब चेकआउट कर लेते हैं कैसा ही जो इंटीरियर है वो हमें देखने को मिलता है। तो गाइज़ अंदर बैठ चुके हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो थर्ड मिल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं पता चलता है कि जो honda city है वो काफ़ी ज़्यादा जो सेफ गाड़ियों के अंदर आ जाती है। एशियन एनकैप के अंदर इसको पाँच स्टार मिले हैं, तो आप क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी बेहतरीन है। तो गाइस सबसे पहले अंदर बैठ के जो सबसे पहला इंप्रेशन आता है वो ये आता है कि भैया जो गाड़ी है वो हो चुकी है बहुत ज़्यादा प्रीमियम। पुरानी वाली honda city जो फिफ्थ जनरेशन आ रही है वो भी अभी डिसकंटिन्यू नहीं करी गई है एंड सिक्स जनरेशन भी चल रही है। तो आपका जो भी मर्जी होगी आप वो ले सकते हैं। उसके अंदर आपके सिर्फ दो ही वेरिएंट्स आ रहे हैं, सारे वेरिएंट्स नहीं हैं और पेट्रोल के अंदर आ रही है वो सिर्फ। बाकी अगर आपको ये लेनी है तो आप इस नई वाली generation six generation Honda City पे जा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया गाड़ी है, अंदर बैठ के प्रीमियम वाला फील इतना अच्छा आता है कि मैं बता नहीं सकता। honda एक्चुअली जो आपको बताया था अपनी पुरानी वीडियो में, जिसमें आपने बहुत ज़्यादा प्यार दिया कि भैया honda जानी जाती है अपनी प्रीमियमनेस के लिए। क्वालिटी फिट एंड फिनिश एकदम ए वन क्लास की है, एक नंबर वाली क्वालिटी देते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टीयरिंग व्हील की, जहां सारे के सारे लोग आजकल डी कट स्टीयरिंग व्हील दे रहे हैं, अदर ब्रांड्स ऑफर कर रही हैं, बट honda city ने अपना वही राउंड वाला जो है ट्रीटमेंट आपको दिया है। राउंड आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, बट जो स्टीयरिंग व्हील है उसका डिज़ाइन थोड़ा सा अलग हो चुका है। honda का लोगो मिल रहा है यहाँ पे आपको, सारे के सारे आप देख सकते हैं स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल रहे हैं, क्रूज कंट्रोल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, लेदर रैप्ड ये स्टीयरिंग व्हील है। आप क्वालिटी चेकआउट कर सकते हैं, कितना ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है, होल्ड करके बहुत प्यारा लग रहा है। तो यहाँ पे आपको मिल रहा है सैटन सिल्वर फिनिश, तो ये कुछ इस तरीके का लुक रहा है। बाकी डैशबोर्ड आप देख सकते हैं कितना ही ज़्यादा सीधा सा है, आराम से आप कुछ भी खा पी भी सकते हैं अगर आप गाड़ी में खाना पसंद करते हैं। वैसे खाना नहीं चाहिए, गाड़ी गंदी हो जाती है, बट अगर फिर भी आप खाते हैं तो यहाँ पे आराम से आप अपना कोई सामान रख सकते हैं।
ऐसा फील हो रहा है कि ये सॉफ्ट टच पैडिंग है, बट नहीं, ये गाइस सॉफ्ट टच पैडिंग नहीं दी गई है। तो यहाँ कह सकते हैं थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग हुई है। एयर बैग्स की बात की जाए तो आपको यहाँ पे टोटल मिला के इस गाड़ी के अंदर छः एयर बैग्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे भी आपको प्लास्टिक की मिल रहा है, ये आपको सिल्वर फिनिश देखने को मिलती है। सबसे अच्छी चीज़ ये लग रही है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सारा का सारा जो है ट्रीटमेंट मिलता है वुडन वाला। तो वुडन वाले ट्रीटमेंट से क्या होता है कि भैया जो एक अंदर का एम्बियंस है ना वो बहुत बढ़िया हो जाता है। कहीं ना कहीं ये इसके जो पूरे के पूरे लुक को ना एनहांस करता है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी सॉफ्ट टच पैडिंग दी गई है, ये भी अच्छी है, बेज कलर के अंदर है। स्टिचिंग वगैरह आप चेकआउट कर रहे हो, कितनी प्यारी स्टिचिंग जो है honda की तरफ से मिलती है। सारे की सारी चीज़ें हमने आपको फ्रंट में हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे इसका आपको जो है म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से जो इसके कंट्रोल्स हैं वो आपको साइड में भी दिए गए हैं, प्लस ये टच भी जो आपको मिल जाता है। और यहाँ पे ऊपर हजार्ड का लैम्प का ऑप्शन हो गया। सबसे अच्छी चीज़ ये लग रही है कि जो इसके डायल्स हैं ये आप देख सकते हो, ये सारे के सारे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी है। दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पे जो पहले फिफ्थ जनरेशन के अंदर आपको कंट्रोल्स मिलते थे वो मिलते थे टच वाले, जिसमें आपके प्रॉब्लम क्या आती थी, जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे होते थे तो कहीं ना कहीं आपकी नज़र इस पे जाती थी, बिकॉज टच का आपको एक्चुअली आइडिया नहीं हो पाता था कि किस कहाँ पे हमारा जो हाथ है वो जा रहा है। बट ये चीज़ अच्छी हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया जो है डायल्स दे दिए गए हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। इससे क्या होता है, एक प्रीमियम वाला फील बरकरार है इनका। नीचे आप देख सकते हो 12 वोल्ट का सॉकेट मिल रहा है, यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग सॉकेट मिल रहे हैं, यहाँ पे आप आराम से अपना एक फ़ोन रख सकते हैं। थोड़ा सा कह सकते हैं कि यहाँ पे अगर ये वायरलेस चार्जिंग दे देते बढ़िया होता। यहाँ पे दो आपको मिल जाते हैं, यहाँ पे वाटर बोतल रख लीजिए छोटी सी, एक एक छोटी वाली जो आती है, प्लस आप कोई भी ग्लास वगैरह रख सकते हैं। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है, जैसा हमने आपको बताया था, रिवर्स गियर भी इसमें आपको मिलता है। तो ये सब कुछ चीज़ें रही। एंड यहाँ पे भी आपका जो पियानो ब्लैक फिनिश है वो देखने को मिलता है। सीट्स की बात कर लेते हैं तो भैया सीट्स आप देख सकते हो, कुशनिंग वगैरह बहुत ही ऑसम है, फ्रंट की कुशनिंग ज़बरदस्त है, बड़ा प्रीमियम वाला फील मुझे बैठ के आ जाता है। honda की गाड़ी में जब भी बैठता हूँ तो एक थोड़ा सा बोल सकते हैं लगाव सा लगता है, अच्छा लगता है मुझे honda की गाड़ी में बैठ के। बट हाँ, कहीं ना कहीं honda को और भी चीज़ें करनी पड़ेंगी, बिकॉज मार्केट में कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो उसके लिए honda को भी बोल सकते हैं अपनी कमर जो है कसनी पड़ेगी।
तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको म्यूजिक सिस्टम मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड फीचर्स के साथ आपको मिल जाता है, जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कार प्ले, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। आठ इंच का जो है आपको म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलता है। और आप देख सकते हैं क्वालिटी वगैरह पुराने के मुकाबले बेटर हो चुकी है। एक बार रिवर्स गियर डाल के भी आपको एक बार चेकआउट करा देते हैं। कैमरा की क्वालिटी आप देख सकते हैं डिसेंट मिल जाती है आपको, बहुत ना एवरेज कह सकते हैं कि सही है क्वालिटी वगैरह में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हो जाती तो बढ़िया रहता। दोस्तों इस गाड़ी को आप honda की जो ऐप आती है honda कनेक्ट, उसके साथ कनेक्ट करके तमाम तरीके के जो कनेक्टेड फीचर्स हैं उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि आप इसका अपनी गाड़ी कहाँ पे खड़ी है, टायर डिफ्लेशन अलर्ट आ जाता है, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। गाड़ी आपकी ट्रैकिंग पता चल जाती है, आपकी गाड़ी कहाँ खड़ी है, सब कुछ आप ट्रैक कर सकते हैं, जिससे कार की जो लाइव लोकेशन है वो भी आपको पता चल जाती है। तो काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड फीचर्स के साथ है। अगर आपके पास भी गाड़ी है तो आप वो जो ऐप है डाउनलोड करके सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हैं। तो कनेक्टेड गाड़ी हो चुकी है, काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों एक चीज़ बहुत अच्छी मिलती है, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है ये
इस पर क्या होता है कि अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका जो साइड वाला कैमरा है, लेन चेंजिंग कैमरा आपका ऑन हो जाएगा। इससे होता ही है कि भैया साइड में अगर कोई भी आ रहा हो तो आप आराम से उसको कैमरे में देख सकते हैं, तो ईजी हो जाता है काफ़ी। एक अच्छा फीचर दिया गया है। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिल रहा है, ये आपको मिल रहा है हेडलाइट का लेवलर। तो इस तरीके का कुछ रहता है आपका इंटीरियर का। यहाँ पे आपको मिल जाता है सनशेड एंड इसके अंदर आपको बड़ा सा ह्यूज सा देख सकते हैं आपको मिरर मिल रहा है, वैनिटी मिरर है ये, काफ़ी बड़े साइज़ का आपको जो मिरर है वो देखने को मिलता है। अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आपको सारा का सारा जो है लाइट्स वगैरह का ट्रीटमेंट मिल जाता है एलईडी के अंदर। ये आपका आई में होगा, ये भी आपका ऑटोमेटिक के अंदर मिल रहा है, which is very good. Normally आपको लोग आजकल कॉस्ट कटिंग के चक्कर में मैनुअल दे रहे हैं, वो चीज़ अच्छी करी गई है, बहुत बढ़िया चीज़ है। बाकी अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको मिल जाता है सनरूफ। इंडिया वालों को पसंद है सनरूफ, तो honda ने यहाँ पे आपको सनरूफ भी दे दिया है। एक्सेस कहाँ से करना है, यहाँ पे आराम से आप इसको बटन को दबाइए, ये देख सकते हैं डिसेंट साइज़ का जो है आपको सनरूफ देखने को मिलता है। आराम से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं अपनी राइड को। कहीं भी अगर शाम का मौसम हो, हिल्स पे अगर आप जा रहे हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो ये चीज़ आपको मिल रही है, अच्छी चीज़ है। को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको वैनिटी मिरर देखने को मिलता है, लाइट नहीं मिल रही है आपको, बाकी सब ट्रीटमेंट बढ़िया है। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल रहे हैं एडजस्टेबल। एयर बैग्स के बारे में हमने आपको बता दिया कि आपको इसके अंदर छह एयर बैग्स देखने को मिलते हैं, तो सेफ्टी वगैरह सब कुछ बढ़िया होने वाली है। यहाँ पे आपको जो आर्मरेस्ट मिल रहा है ये आपका एडजस्टेबल नहीं है, बट इसके अंदर आपको स्टोरेज देखने को मिलती है और ये चीज़ आपकी मिल गई है। इससे क्या होता है, आराम से आप अपना हाथ जो है टिका के गाड़ी चला सकते हैं। तो ओवरऑल अंदर का जो लुक आ रहा है फ्रंट सीट का बहुत ही बढ़िया आ रहा है। रियर सीट पे भी आपको जाके दिखाएंगे क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो रियर सीट पे चलते हैं, वहाँ का जो कंफर्ट लेवल है वो भी हम चेकआउट कर लेते हैं। लेते हैं इसके रियर सीट पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डोर की जो ओपनिंग है काफ़ी ज़्यादा वाइड है। यहाँ पे आपको ब्लैक एंड बेज का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे आपको सारी की सारी है सॉफ्ट टच पैडिंग मिल जाती है। ये भी सॉफ्ट है, ये भी सॉफ्ट है। यहाँ पे आपको विंडो का स्विच मिल रहा है, ये विंडो डाउन कर दी, ये one touch up and one touch down है जैसा कि हमने आपको बताया था। यहाँ पे आपको मिल रहा है एक लीटर का वाटर बोतल का ऑप्शन। स्पीकर्स यहाँ पे देखने को मिलता है। टोटल आपको इसमें आठ स्पीकर का जो सेटअप है वो देखने को मिलता है। दो ट्विटर्स मिल रहे हैं, दो पीछे आपको ट्विटर्स मिलते हैं, दो आपको आगे ट्विटर्स मिल रहे हैं और चार स्पीकर्स मिल रहे हैं। तो कंप्लीट आठ स्पीकर्स का जो यहाँ पे सेटअप आपको देखने को मिलता है। तो पीछे वाली सीट पे आ चुका हूँ एंड नी रूम आप चेकआउट करो, बहुत ही ज़्यादा मैसिव है। honda city जानी जाती है अपने री रूम के लिए एंड स्पेस के लिए। तो भैया स्पेस है इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त। honda ख्याल रखती है अपने कस्टमर्स का एंड देख सकते हो कितना ही ample amount of knee room मुझे मिला। आराम से मैं चौकड़ी मार के भी बैठ सकता हूँ। यहाँ पे आपको मिल जाती है कुशनिंग वगैरह बहुत ही उम्दा है, बहुत ही ज़बरदस्त है।
पीछे आपको एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं, रियर एसी वेंट्स का ऑप्शन है। यहाँ से आप उसकी स्पीड वगैरह को जो है कंट्रोल कर सकते हैं। हम वगैरह जो है थोड़ा सा दिया गया है। यहाँ पे जो है मेरे पैर थोड़े से यूँ खड़े खड़े से आ रहे हैं, जिसकी वजह से कंफर्टेबल है काफ़ी ज़्यादा। रियर में आप ये देख सकते हो, ड्राइवर साइड में आपको पीछे आपको मिल जाती है इसकी पॉकेट, सीट के पीछे आपको पॉकेट देखने को मिल रही है। तो ये कुछ इस तरीके का स्पेस मिल रहा है आपको, काफ़ी अच्छा जो स्पेस है, कुशनिंग है, बढ़िया मिल रही है। बीच में आपको आर्मरेस्ट भी मिल रहा है, ये आप देख सकते हैं, ये आर्मरेस्ट मिल रहा है with two cup holders. Quality बहुत ही प्रीमियम है, लेदर अपॉस्ट्री पूरे के पूरे आपको सीट्स वगैरह पे देखने को मिलती है। एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट नहीं मिलते, बट तीन आपको हेडरेस्ट देखने को मिल रहे हैं, बट एडजस्टेबल नहीं है इसके अंदर, आपको सारे के सारे फिक्स मिलते हैं। ऊपर भी आपको एलईडी ट्रीटमेंट दिया गया है लाइट्स का, पियानो ब्लैक फिनिश भी दी गई है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे भी प्रीमियम बनाया गया है इसको। तो ओवरऑल ऐसा लुक आ रहा है फ्रंट से, हम पीछे बैठे हैं, फ्रंट का लुक कुछ इस तरीके का आ रहा है, आप देख सकते हैं। सिंपल सोबर एकदम लुक है इसका। honda city बहुत ही क्लास हो चुकी है, सिक्स जनरेशन बहुत ही प्यारी हो चुकी है, मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। बाकी ये कुछ रहा अंदर का फील। एंड अब इसका आपको जो बूट स्पेस है वो भी चेकआउट करा देते हैं, कितना बूट स्पेस आपको मिल जाता है। तो गाइज अब इसका जो बूट है वो एक्सेस कर लेते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा बोल सकते हैं बटन दिया गया है, उसको करना है प्रेस। ये इसका आप देख सकते हैं यहाँ पे कैमरा है, नीचे आपके लाइसेंस प्लेट के नीचे आपको हैलोजन लैम्प मिल रहे हैं। बाकी ये आप देख सकते हो, ये इसका बूट स्पेस मिल रहा है आपको, कुछ 506 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलता है। सारा का सारा यहाँ पे ग्रे का जो ट्रीटमेंट है, मैटिंग वगैरह जो दी गई है, ये जो आपकी कारपेट लगाई है वो है ग्रे कलर की। दोस्तों एक चीज़ बहुत अच्छी है कि यहाँ पे आपको जो है स्पेयर व्हील भी है, वो भी आपको एलॉय के अंदर देखने को मिलता है। एंड अच्छी बात यह है कि जो सेम टायर साइज आपको ऑफर होता है सारे के सारे व्हील्स में, वही आपको देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ बहुत अच्छी हो चुकी है। बूट स्पेस काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है, आप आराम से अपना जो लगेज है चार पाँच बंदे कैरी कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको जो है कारपेट वगैरह देखने को मिलती है एंड अच्छी खासी जो बोल सकते हैं पैडिंग मिलती है। अब चेक कर लेते हैं इसका इंजन बे और उसको एक्सेस करने के लिए आगे से इसको खोलते हैं। क्या करना है, यहाँ से इसको पकड़ना है और ये रहा इसका इंजन बे। दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है 1.5 लीटर का, ये देख सकते हैं honda का अर्थ ड्रीम करके टेक्नोलॉजी, आई वी टेक का इंजन मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रूवन है। फोर सिलेंडर का इंजन मिलता है। तो दोस्तों इसकी पावर की बात की जाए तो 89 bhp की ये पावर प्रोड्यूस करता है, 145 एनएम का टॉर्क है। सिटी वगैरह कम्यूटिंग में बहुत ही बढ़िया रहने वाली है। कुछ इस तरीके का जो इंजन बे है वो रहा इसका। तो गाइज़ अगर बात की जाए इसके कंपटीशन की, तो आप इसका जो कंपटीशन है वो है Hyundai की Verna से, मारुति की सियाज से। एंड अगर आपको ये पसंद आती है गाड़ी तो आप भी अपने नियरेस्ट शोरूम पे जाके इसको बुक करा सकते हैं। एंड I hope कि जो आपको हमारी वीडियो है वो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो करना क्या है, वीडियो को कर देना लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो कर देना सब्सक्राइब। मिलेंगे अच्छी अच्छी वीडियो लेके, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।